Trade with Kamran Bawany. क्या आप स्टॉक एक्सचेंज में इन्वेस्ट करके पैसा कमाना चाहते हैं? तो हमारे ग्रुप को ज्वाइन करें। हम आपको देंगे बर वक्त और बेहतरीन मशवरे। हमारे पास अकाउंट खोलने और ग्रुप ज्वाइन करने के लिए इन WhatsApp नंबर पर राब्ता करें। Kamran Memon Bawany 03458264499।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेंबर्स, मैं Kamran Memon Bawany, आप देख रहे हैं यूट्यूब का चैनल सो क्लेम या ब्लेम नहीं है। आज के इस वीलॉग में हम बात करेंगे Purani Khabrein एक बार फिर से आगे, इन स्टॉक से हमें दूर रहना है, इसके ऊपर हम बात करेंगे। लास्ट वीलॉग के अंदर हमने आपको कहा था कि पॉलिटिकल हालात जैसे जैसे सिमटेंगे आपकी मार्केट वैसे परफॉर्म करेगी। शहबाज शरीफ जैसे ही वज़ीर आज़म मुंतखब होंगे तो पॉलिटिकल जो स्टेबिलिटी आपको नजर आएगी, क्योंकि दुनिया इंटरनेशनल डिमांड भी यही थी और लोकल डिमांड भी यही थी। तो हमने देखा कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने यानी कि हल्फ ले लिया, वज़ीर आज़म मुंतखब हो गए, तैंतीसवें वज़ीर आज़म है पाकिस्तान के। और सेकंड नंबर पर ये कि मार्केट ने भी उसका आज एक बेहतर यानी परफॉर्म किया। मार्केट का आगाज ही गैप ओपनिंग से हुआ, मार्केट एक टाइम में 600 से अबव गई, बीच में करेक्शन भी ली मार्केट ने, लेकिन फाइनली 626 पॉइंट प्लस के साथ पॉजिटिव क्लोज रही है। और इसमें हमने देखा कि पैंसठ हज़ार नौ सौ फिफ्टी वन का मार्केट ने क्लोजिंग दी, छियासठ हज़ार का हाई लेवल टेस्ट किया। साथ साथ वॉल्यूम में इजाफा हुआ चार सौ बहत्तर मिलियन, जो कि फ्राइडे के वॉल्यूम से ज्यादा थे। फ्राइडे वाले दिन तीन सौ चवालीस मिलियन के वॉल्यूम से। Top volume leader, top gainers, decliner आपके सामने है, जिनके अंदर वॉल्यूम के हिसाब से, प्राइस के हिसाब से काम हुआ। अगर हम सेक्टर वाइज भी देखें तो सेक्टर वाइज में OIL एंड गैस SECTORS आज आपका टॉप पे रहा, जिसमें अच्छा काम हुआ, और बाकी भी पावर जनरेशन, CEMENT SECTORS इनमें काम हुआ। कमर्शियल बैंक्स में प्रॉफिट टेकिंग रही, इन्वेस्टमेंट बैंक लेदर में हमने डिक्लाइन देखा। Purani Khabrein एक बार फिर से आगे, यानी कि जो गर्दिशी कर्जे थे जिसके हवाले से तवानाई तवानाई शोबे का गर्दिशी कर्जा कम करने के लिए साढ़े बारह सौ अरब की सेटलमेंट के लिए आईएमएफ को दोबारा दरख्वास्त की गई है। आईएमएफ जो है, आईएमएफ नई हुकूमत बनने के बाद गर्दिशी कर्जे की सेटलमेंट के लिए जवाब देगा। ये पुरानी खबर थी जिसके ऊपर पहले भी ओजीडीसी पीपीएल के अंदर एक अच्छी रैली बनी थी। आज भी हमने यही देखा कि यही पुरानी खबरें और रैली दोबारा से नजर आई ओजीडीसी एंड पीपीएल के अंदर, और मार्केट में हमने देखा तो मार्केट के अंदर एक स्ट्रेंथ बनी रही। इसके साथ साथ और भी खबरें थी जिसमें आईएमएफ के कुछ मुतालबात भी थे। कुछ 18% जीएसटी नाफिज करने का मुतालबा किया गया है, जिसमें दवाओं के ऊपर, पेट्रोल के ऊपर और देखा जाए तो 18% जीएसटी का मुतालबा किया। इसके साथ ही देखा जाए तो कुछ खबरें यानी कि कंपनी से रिलेटेड थी। यूनिटी के हवाले से लास्ट वीक के अंदर एक खबर आई थी जिसमें चार करोड़ अट्ठाईस लाख तीस हजार पाँच सौ छब्बीस शेयर डायरेक्टर ने बाई किए ट्वेंटी फोर के ऊपर। उनको ये लगता है कि हमारा शेयर बहुत अच्छा है, तभी उन्होंने चार करोड़ शेयर बाई किए। अगर ये शेयर आपका थोड़ा डिस्काउंट भी करता है तो लॉन्ग व्यू के हिसाब से कोई अच्छा गेम कर सकता है। इसके साथ ही आ, और खबरें अगर हम देखें तो आ, यानी कि गनी केमिकल, गनी केमिकल के हवाले से ये था कि गनी केमिकल के मामला कुछ रिजॉल्व हुए हैं, जिसमें 650 मिलियन इन्वेस्टमेंट के हवाले से, तो ये पॉजिटिव खबर है जीसीआईएल के हवाले से। पाक रुपीस आपका सेवन पैसा अगेंस्ट रहा है डॉलर के।
आ, ये थोड़ा नेगेटिव है। यूनिलीवर ने एक अच्छा डिविडेंड अनाउंस किया अपने शेयर होल्डर के लिए वन सेवेंटी एट रुपीज़, जो कि बेहतरीन डिविडेंड है। डीजी खान ने अपनी रेटिंग को बरकरार रखा है डबल ए माइनस, और पाकरा ने डीजी खान की जो रेटिंग है उसको मेंटेन रखा है। इसके साथ ही अगर देखा जाए तो गोल्ड प्राइस में नौ सौ रुपये पर तोला इजाफा हुआ है। तो ये सारी खबरें थी जिसके ऊपर मार्केट ने आज बिहेव किया, मार्केट ने आज पॉजिटिव इम्पैक्ट लिया। इसके साथ ही इंटरनेशनल मार्केट में इस वक्त क्रूड OIL आपका ट्रेड कर रहा है seventy nine dollar seventy five के पास। क्रूड OIL 81 से डिक्लाइन हुआ, 81 का लेवल ब्रेक करेगा तो नई तेजी होगी, अदरवाइज 79 से सेवेंटी सेवन तक आ सकता है। goldsilver आपके बढ़ चुके हैं क्योंकि लास्ट तेजी की कॉल दी थी, दो हज़ार नब्बे चल रहा है गोल्ड, जबकि सिल्वर चल रहा है तेईस तेईस अशारिया थर्टी टू सेंट चल रहा है। goldsilver आपका थोड़ा सा हायर पे जाकर डिक्लाइन कर सकते हैं क्योंकि डॉलर इंडेक्स आपका बढ़ सकता है। Resistance level and support level आपके सामने है, छियासठ हज़ार छह सौ चौवन हमारा रेजिस्टेंस लेवल होगा और पैंसठ हज़ार छह सौ अठानवे हमारा सपोर्ट लेवल है। मार्केट की अगर हम वीकली, मंथली और ईयरली के हिसाब से देखें तो मार्केट ओवरबोर्ड साइड पे परफॉर्म कर रही है, लेकिन साल का जो फिगर है तेरह हज़ार तीन सौ पैंतीस, ये इंपॉर्टेंट है। इसमें हज़ार दो हज़ार पर मजीद और ऐड हो सकते हैं, लेकिन कॉशियस अप्रोच रखनी होगी और हाई साइड पे प्रॉफिट टेकिंग को खास यानी खास रखना होगा, लाजमी लाजमी इसको एडप्ट करना होगा, तो क्योंकि मार्केट ओवर साइड पर आ चुकी है। इसके साथ ही अगर हम देखें मार्केट के हवाले से, टेक्निकल ग्राफ के हवाले से, अगर सबसे पहले आपके सामने अगर देखा जाए तो आ, सबसे पहले एक शॉर्ट पिक्चर है जिसमें हमने आपको पहले भी इसके बारे में डिस्कस किया था। 59,000 से मार्केट रिबाउंड हुई थी और हमारा व्यू क्लियर था कि 7,000 पॉइंट की मार्केट तेजी करेगी। हम आपको डरा नहीं रहे थे कि पचपन हज़ार आठ सौ हो जाएगी और अपने आप को खाली रखें, सुकून से बैठे, इस तरह की बातें नहीं कर रहे थे, क्योंकि जो टेक्निकल एक्सपर्ट होता है, टेक्निकल जिसको कमांड हासिल होती है, वो आपको एक लेवल दे देता है, एक लेवल के ऊपर एक तेजी करवाता है और तेजी मिस नहीं होने देता है। तो हमने कोशिश पूरी की ना आपकी तेजी या रिकवरी मिस ना हो और आप अच्छे तरीके से जो मार्केट के अंदर सात हजार पॉइंट का गेन हुआ है उससे पूरे का पूरा फायदा उठा लें। अल्हम्दुलिल्लाह हमने देखा कि 59,200 से मार्केट जो बढ़ना शुरू हुई है, हालांकि बीच में पड़ाव आते रहे इकसठ हजार सात सौ, फिर तिरसठ हजार सात सौ और अब फाइनली जो आ रहा है sixty seven thousand four hundred, ये रेजिस्टेंस लेवल मार्केट का जनरेट हो रहा है। सपोर्ट लेवल भी आपको दो नजर आ रहे हैं जिसमें चौसठ हजार पांच सौ और बासठ हजार चार सौ है, जिसके इसके हिसाब से अगर हम देखें तो इस वक्त छियासठ हजार के करीब मार्केट आपकी यानी कि करीब करीब मार्केट परफॉर्म कर रही है और चौदह सौ पॉइंट लगभग मार्केट के ऊपर के बनते हैं। लेकिन हमने कॉशियस अप्रोच यही रखनी है, जैसे मार्केट हायर साइड पे जाती है अपने आप को सेफ जोन में रखते हुए जो स्टॉक ज्यादा बढ़ चुके हैं प्रॉफिट टेकिंग करें और कम वो क्वांटिटी के साथ काम करें। लिवरेज वाले और फ्यूचर वाले खास करके सुन लें कि हायर पे पोजीशन नहीं लेनी है। अगर लालच करेंगे तो लालच की सजा फिर क्या है कि फिर आपका फोर्स सेलिंग भी होगी, आपका आपका जो एक्सपोजर भी आउट होगा, एक्सपोजर भी देना होगा, फिर स्टॉक मार्केट आपको बुरी भी लगेगी। तो ऊपर के लेवल पे एहतियात जरूरी है। इसके साथ ही अगर हम देखें लॉन्ग ग्राफ के हिसाब से तो ये पिक्चर हमने आपको फ्राइडे वाले दिन शेयर की थी। दोबारा शेयर करने का मकसद यही है कि पैंसठ हजार पांच सौ इसमें आपको बताया गया था और दूसरा लेवल बताया था छियासठ हजार छह सौ अस्सी जो कि इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस लेवल होगा।
तो कल के दिन भी हमने यही करना है कि काफ़ी सारे स्टॉक्स बढ़ चुके हैं, ओजीडीसी पीपीएल कल भी एक अच्छा रन देंगे और उसमें हमें काफ़ी चीज़ों के अंदर प्रॉफिट टेकिंग करने का मौका मिलेगा। सेक्टर शिफ्टिंग स्वैपिंग का भी मौका मिलेगा। जो सेक्टर चल चुका होगा उसमें प्रॉफिट टेकिंग होगी, जो सेक्टर नहीं चला होगा उसके अंदर मौका मिलेगा अपसाइड का। जैसे कि REFINERY आपकी बढ़ सकती है, रशिया REFINERY, पीआरएल, एटीआरएल मूव कर सकते हैं अपसाइड की तरफ। ऑटो में होंडा का जी एच एन आई अच्छा परफॉर्म कर सकता है, जबकि ऑयल एंड गैस सेक्टर में ओजीडीसी पीपीएल अगर हायर पे जाते हैं तो आप बढ़ चढ़ कर ना लें, ऊपर हायर पे सेल कीजिएगा। इसके अलावा छोटे स्टॉक्स के अंदर आपका फौजी फूड है, यूनिटी है, पाक इलेक्ट्रॉन है, आपका ट्वीट कॉर्पोरेशन है, पीआईए हो गया, क्योंकि पीआईए की प्राइवेटाइजेशन की न्यूज़ जो कि ये गवर्नमेंट यानी कि अप्रूव करेगी और आगे यानी कि बढ़ाएगी इस चीज़ को, तो ये चीज़ बेहतर होगी। इसके साथ ही जिन स्टॉक्स से हमें दूर रहना है उन स्टॉक्स के बारे में एक फर्टिलाइजर स्टॉक्स, जो स्टॉक बहुत ज़्यादा बढ़ गए हैं, क्योंकि हम यहाँ पे कुछ स्टॉक्स आपको बता सकेंगे, लेकिन आपने खुद ने देखना है कि कौन सा स्टॉक कहाँ से चला है और कितना चल चुका है। ये कैलकुलेशन करेंगे तो कभी भी नहीं फंसेंगे। जैसे कि आप ईफर्ट को देखें, ईफर्ट 74 से चला है, 160, 141 के अराउंड यानी कि करीब करीब यानी ट्रेड कर रहा है। 141 पहली सपोर्ट है और इसका लेवल है एक सौ पैंसठ अस्सी, यानी कि यहाँ से 10-12 रुपए मजीद और बढ़ सकता है, लेकिन गिरने के चांसेस ज्यादा हैं। अगर पैंसठ अस्सी सस्टेन करेगा यानी छियासठ मेंटेन करेगा तो फिर नई तेजी करेगा, अदरवाइज थोड़ा सा बढ़ के गिर भी सकता है। तो इसके इससे आपने हायर साइड पर प्रॉफिटिंग करनी है। इसके अलावा फौजी फौजी फर्टिलाइजर कंपनी देखें, इसका भी अगर हम देखें तो इसका एक सेलिंग एरिया आपको बता दिया गया, जिसमें आ, देखा जाए तो ट्राइंग यानी कि एक तरह से हायर साइड पे सेलिंग है और लोअर साइड पे 112.40 के पास सपोर्ट आ रही है, तो इससे भी आपने अपना आपको सेफ रखना है। अगर रेजिस्टेंस लेवल ब्रेक कर जाएंगे आप, जो कि 121 122 का लेवल बनता है, तो फिर ये मजीद तेजी करेंगे। इस तरह से और बहुत सारे स्टॉक्स हैं जिसमें बैंक के भी हैं, यूबीएल है, एच यानी कि यूबीएल हो गया, आपका मीज़ान बैंक हो गया, जो बहुत ज़्यादा बढ़ चुके हैं, तो एहतियात बरतने की जरूरत है। बाकी साजगार है जैसे कि बहुत ज़्यादा बढ़ा हुआ था इसलिए रुक गया। ऐसे बहुत सारे स्टॉक्स हैं जो ज़्यादा तेजी कर गए, उनमें प्रॉफिट टेकिंग लाजमी करें। इसके अलावा कुछ स्टॉक्स हैं जिनके रेजिस्टेंस लेवल आपके सामने है और अगर ये रेजिस्टेंस लेवल ब्रेक कर जाएंगे तो मजीद रेजिस्टेंस लेवल की तरफ जाएंगे। स्पेशल ग्रुप में स्टॉक्स भी बताए जा रहे होते हैं, इंडेक्स के बारे में भी अपडेट दी जा रही होती है, जहां प्रॉफिट टेकिंग की कॉल होती है वहां क्लियर भी करवाया जा रहा होता है। स्पेशल ग्रुप से जुड़ने के लिए आप कॉन्टेक्ट कर सकते हैं मेरी टीम को, मेरी टीम आपको स्पेशल ग्रुप में ऐड करेगी। ठीक है जी, शुक्रिया। Kamran Memon Bawany, अल्लाह हाफिज़।